इस्कूल जाना चाहिए? नहीं जाना चाहिए, भेजना चाहिए गार्जने लीं, इद्दम नहीं जाना। क्यों नहीं भेजेंगे? लाइक, शेयर, कमेंट करें इस वीदियो पर और सब्सक्राइब किजेए डेमॉक्राटिक चर्खा को नमश्कार दिमोक्रेटिक चर्खा में आपता स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ रैयान एहवड कोरोना काल में अगर इस्कूल खोले जाते हैं जहां अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार में बहुत ऐती समस्याएं हैं लगातार कोरोना वाइरिस की जो केसेज हैं वह बढ़ते ही जारें और राजधानी पटना की बात करें तो बाइस हजार केसेज हो चुके राजधानी पटना में वहीं आज हम मौजूर हैं राजधानी पटना में गांधी मैदान में आज गार्जियन से और कुछ लोगों से जानने की कोशिश करेंगे क्या अगर इस कुरोना काल में स्कूल खुलते हैं तो क्या वो अपने बच्चों को भेजेंगे स्कूल तो चलिए बात करते हैं गार्जियन से और जानना चाहेंगे कि उनकी क्या इक्षा है अपने बच्चों को ले करके अभी बढ़ते करोना महामारी में बच्चों को इसकूल जाना चाहिए भेजना चाहिए गार्जाने इसको नहीं है इसके अखला के बच्चे को इसको ले बेदे को अभी खेशी है और आखले काफी तेजी से लायतार बढ़ते जारे तो च्या लेगता है तो आप अपने बच्चों को स्कूल भेज़ेंगे क्यों नहीं बेदेंगे तो आपने बच्चे को स्कूल भेज़ेंगे आप स empez you क्या लगते है अगर इसकोल बच्चे जाएं तो संक्रमिक नहीं हो सकते है किसक्ति इस कॉरो ना काल में अगर इसकोल खुलते तो क्या बच्चों को इसकुल जाना चाहिए क्यों नहीं जाना चाहिए किश्चा जाते है ऑदा सिंसेफी उता है अगर इस कुरोना काऱ् में अगर इस कुल ए थो डिए थी बच्चों को श्कूल जाना चाहिए गर इन को ए इस कुम कार में ना चाहिए भेजने ए तो क्या आपको बच्चों को emyष्म भावावित हो रहा है जान वहां है कि यह लगता है कि स्कूल अगर कि इस कुरोना काल में खुछते तो बच्चों को भेजना चाहिए इस पहले सजी सिथा सब्सक्राइब नहीं होगे तो अगर इस कुल बच्चे जाएंगे तो संक्रमित नहीं होगे जब जाएंगे तो सब्सक्राइब देखा कि अब किस तरह का क्या कुछ राय है वह आप खुद देख रहे थे वीडियो में किस तरह की गाजियांस और कुछ लोग बता रहे थे कि इस कुरोना काल में बच्चों को इसकुल नहीं बहीं रचे क्योंकि बच्चे जो है वह कहीं न कहीं इस भारत का भवश्य हैं तो अगर आप ने अभी मड़ी तक हमारे झाल झाल